जेडियू से RCP सिंग का राजसभा जाना लगभग अफ्तय हो चुका है RCP सिंग ही राजसभा जाएंगे उनका कारकाल अगले महिने खत्म हो रहा है उनको लेकर कई तरह की बाते हो रही थी कि जिस प्रकार से जेडियू के अंदर ललन सिंग और RCP सिंग के बीच में जो ठनी है पिछले कई महिनों से और उसको लेकर कही ने कही नितीश कुमार और RCP सिंग के रिष्टे पर प्रभाव पड़ा और दूडियां बढ़ गई नितीश कुमार नराज चल रहे थी RCP सिंग से तमाम बाते कही जा रहे थी लेकिन इन सब के बीच कल देर रात जिस प्रकार से मुख्मंतर नितीश कुमार ने दोनों निताओं को बुलाया घंटो बातचीत होती है नितीश कुमार ललन सिंग और RCP सिंग तमाम जो लोग थे तीन लोग वहाँ पे बैठ कर बातचीत किया उन्होंने एक अन्य मारग में घंटो मुलाकात होती है और कहीने कहीं इसे देखा जा रहा है कि सब कुछ ठीक करने की कोशिज जो है वो मुख्मंतरी दोरा किया गया है टाकि पार्टी में कोई विवाद उद्पर न हो कहा जाया था कि अगर RCP सिंग को राजस्वा नहीं बेजा आता है तो कहीने कहीं पार्टी जो है वो तूट हो सकती है पार्टी में नराजगी चरम पर थी ऐसा बात कहा जा था नितिश कुमार RCP सिंग के विच में तमाम थी जो को लेकर अब सब कुछ लेकिन असपस्ट चुका है जब नितिश कुमार ने ललन सिंग और RCP सिंग को एक साथ बैठाया और बैठाने के बाद सब कुछ ठीक करने की कोशिस की है RCP सिंग भी लगतार यह कहते रहे हैं कि रासभा तो हम जाही रहे हैं इसमें कोई दो राय नहीं है लेकिन पार्टी का कोई भी नेता RCP सिंग के नाम पर कुछ कहने से कत्रा रहा था चाहिए मुखवंतर रितिश कुमार हो सभी लोग यह कह रहे थे कि समय आने पर सब कुछ बता दिया जाएगा अब वही आर्टीपी सिंग दिली से जभी पतना आते थे तो पार्टी काड़े आले और पार्टी के नेताओं से दूरी देखने को भी मिलती थी सिद्य अपने सरकाड़ी आवास और वहां से वह अपने ग्रिजिले के लिए निकल जाते थे जहां अपने नताओं से चुकि जडियों में तो थे ही है ही लेकिन अपने गूट के नताओं से लगतार मुलाकात करते थे ग्रिजिला हो या पतना हो लेकिन पार्टी के कारेक्र सिंग की दूरिया बड़ी है लेकिन तमाम बाते जो है वो कहीं न कहीं पीछे छूट गई और जिस प्रकार से कल देर रात आर्सीपी सिंग और ललन सिंग की मुलाकात होती है एक अन्यमारग में मुख्वंत रुतीष कुमार दोनों नेताओं को बुलाते हैं और सब कुछ ठीक करने की कोसिस करते हैं हाला कि अब देखने में रिवास हुए कि क्या वाकि में सब कुछ ठीक हो गया क्यूंकि कुछ तो बात है चुकि एक कोई भी नेता जेडियू का आर्टीपी सिंग को लेकर कुछ बोलने से इनकार कर रहा था लेकिन फिर भी अपता है माना जाना कि आर्टीपी सिंग ही जेडि यह से बातचीत कर यह टार्डिते तो पुठीटम के साथ बोलते थे कि हम राट सभा जा रहे हैं लेकिन उनकE अलाबा क्या दूसरा कोई नेता यह नहीं बोल रहा थे के रस सभाबब नहीं जाएंगे उनका कहना था कि समय आने पर बता दिया जाएगा कल दे रात मुक्पंत्री ने दोनों निताओं को बुला कर सब कुछ ठीक करने की कोशिज की ऐसा माना जा रहा है और कहा जा रहा है कि आर्टीपी सिंगी रास्वा जाएंगे तुसको में ताहिए देख लेंस ब्यार नुश्कार